वेलकम टू गाइस माई न्यू ब्लॉग दोस्तों आज मेरे भी थोड़ा चैरा उतरा पड़ा है हमारे स्पाइटर की तवित खरावे कल से अभी उसे काशिपूर डॉक्टर के पास लेके जा रहे हैं सरकारी होस्पिटल और कल आमने एक डॉक्टर दिखाया था वो कह रहे है आए कि परावोगी बिमारी की शिकायत है अभी लेके जा रहे है खाशिपूर वही मिलते है दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना तो कि यह स्पाइटर मेरा बिमार हो रहा बिचारा अभी इसे लेके जा रहा हूं काशिपूर देश लोड़ने सकते हैं अब कैसे बैठा है य प्राइट है मिलकूर नर्वस सा हो रहा है चलो दोस्तों चलते हैं का शिपरी से लेके वीडियो को साथ जुड़े रहना है कर दोस्तों मैं फिलाल होस्पिटल में आगया सरकारी होस्पिटलें पीछे अब भी कृतों को दियाक्शन बैट्राव है उने देख आए कर दोस्तों आप दे सकते हैं इस पार दो पॉत्ले लग रही है की ज्यादधा की कहला है तुट है शेयर हो बोत लकरका गई है बहुत ज्यादा परशान है इसे खाने पेने के लिए भी मना कर दी डक्टर साब ने और तीन चार दिन लगा तर बहुत ले लगे लिए और यहां भी और भी बहुत सारा कुट्टे आये हैं जिनकी तब खराब है अब इसक्तियों कैसे लेटा हुआ है लस्मे लग रही बहुत सपाइटर को एक जैक्षन लग गया है बहुत ले भी लगई अब यहां से निकल रहा है घर के लिए अब इस पाइटर को घर ले के जालते हैं बहुत परशान कर दे इस पाइटर ने भी बड़ी मुश्क्ल से बहुत ले लगवाई तीन बहुत ले लगाई हैं 100 एमल, 150 एमल चलो दोस्तों निकलते हैं यहां से वीडियो को साथ जूड़े रहना दोस्तों इस टेम मैं पुल की तरफ हूँ कोशिपी की तरफ है दोस्तों यह पुल का भी काम चला है यह दोनों तरफ से रास्ता बंद कर दिया है तीन-चार महिने के लिए अब कोई भी वहां नहीं जा रहा है मोट सेंकल तक नहीं जा रही इसलिए एक नीचे से पानी से रास्ता बनाया है निकलने के लिए लकडियों का अभी आपको दिखाते हैं पिछे आप देशते हैं यह मिस्त्री लगए है पुल का काम चला है पिंचार महिने तक चलेगा यह दोस्तों यह देश सकते हैं आप लकड़ी का पुल बना रखा है जो मोट सेंकल लिए जा रही है यह पार तक नीचे नीचे से बना रखा है और यह काम चला है पुल का यह पानी की वैसे मतलब किसी को समस्या ना है पार निकलने की क्योंकि पानी बड़ा है अभी भी मोट सेंकल नहीं निकल सकती यह निकल रही है मोट सेंकल और यह रेलवे पुल का भी काम चला है दोस्तों इस टाइम मैं सत्तर एकड प्लाट में हूँ यह हमारे गाउं के पास ही सागवा ने यह प्लाट सतर एकड का है मुकंदपुर के पास देश सकते हो सारी जगा पर सागवान ही सागवान है और कितनी प्यारी जगा लग रही है और इस तरह आप देश सकते हो पास में क्रेशर भी है खाली मैदान भी है दोस्तों यहां कई बाहर से आते हैं यहां वीडियो वीडियो शूट करते हैं क्योंकि यह जगा बहुत प्यारी है सागवन के पत्ते थोड़े में कम है इस्टेम जड़ गए हैं अभी और यहां बहुत हरयाली हो जाती है दोस्तो आज का ब्लोग मुझे यहीं खतम करना पड़ेगा क्योंकि आज मेरा पूरे दिन ही कई मन नहीं लागा क्योंकि स्पाइटर को आज चार बोतले तीन बोतले लगी हैं इसकी तेवित कराब है कल भी उसे ऑस्पिटल ले जाना पड़ेगा आज मुझे उसके चक्कर बाहर में घुमने के लिए जाता आज ब्लोग बनाने के लिए इसलिए मैं बाहर नहीं जा पाया और मिलते हैं कल एक नए ब्लोग में थैंक्यू दोस्तो कर दो